Today our topic is lung abscess, right? Okay, what is the lung abscess? Okay, lung abscess एक तरह से इन्फेक्शन ही है, लेकिन लंग्स के अंदर abscess फॉर्मेशन हो जाना। सपोज ये क्या है, एल्वियोलाई है और यहाँ पे इंटरस्टिशियल टिश्यूज हैं, राइट, कनेक्टिव टिश्यूज हैं और इस तरह से लंग्स बने हुए हैं। और सपोज करो कि ये एक ही लंग है, राइट, ये इसकी ब्रांचेज हैं, इस तरह से एल्वियोलाई बना हुआ है और ये एक लंग का लोब समझिए आप, ओके, ये एक लंग है और लंग के अंदर हमने एल्वियोलाई को देखा। अब एल्वियोलाई के बीच में जो कनेक्टिव टिश्यू है, ओके, तो टोटल जो फंक्शनल सेल है उनको पेरेन्काइमल सेल कहते हैं, जो सपोर्टिंग सेल्स रहती है उनको स्ट्रोमल सेल्स कहते हैं, ओके। अब यहाँ पे क्या है, इन्फेक्शन तो हो जाना, लेकिन इन्फेक्शन के साथ पस फॉर्मेशन हो जाना, और पस फॉर्मेशन होने के बाद वो जो abscess है इस तरह से गांठ बन जाना। लेकिन ये क्या हो सकता है, कैप्सुलेटेड भी हो सकता है और अनकैप्सु-, नॉन कैप्सुलेटेड भी हो सकता है। मीन्स ऐसा abscess भी बन सकता है जो स्प्रेड ना हो, और यदि अनकैप्सुलेटेड है तो ये abscess दूसरी कहीं और जगह स्प्रेड भी हो सकता है, राइट। और ये abscess क्यों बनता है? तो ये abscess बनता है इन्फेक्शन के कारण से, और इन्फेक्शन स्पेशली किसका, बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर यदि, अ, इन्फेक्शन होता है और एनारोबिक बैक्टीरिया जो रहते हैं वो जो abscess बनाते हैं उसको हम कहते हैं पुट्राइड। क्या कहेंगे? पुट्राइड। एनारोबिक जो रहते हैं पुट्राइड बनाएंगे, राइट। और जो एनारोबिक और एरोबिक दोनों से बने, एक हम यहाँ दूसरा बना लेंगे, एरोबिक और एनारोबिक दोनों से बने, उसको हम कहेंगे नॉन पुट्राइड। अब मैं फिर से समझा रहा हूं आपको। Lung abscess, abscess is related to the pus formation, गठान बन जाना, नोड्यूल बन जाना। तो यहाँ पे पस बन गया, गठान बन गया, नोड्यूल बन गया, लेकिन किसका बना है? कैंसर का नहीं बना है, इन्फेक्शन से पस बन गए। अब ये पस जो है वो एक तरह से बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, लेकिन बैक्टीरिया यदि एरोबिक टाइप का हो, राइट, बैक्टीरिया कैसा हो, एरोबिक टाइप का हो या एनारोबिक टाइप का हो, दोनों तरह के बैक्टीरिया से किस तरह का पस बन सकता है? नॉन प्रोट्राइड बन सकता है। लेकिन जो कुछ एनारोबिक बैक्टीरिया ऐसे हैं, ओनली एनारोबिक, वो यदि पस बनाए तो पुट्राइड, ठीक है। Putrid is result of the infection by anaerobic bacteria only, लेकिन non putrid is result may be result of the anaerobic bacteria and may be result of aerobic bacteria, right? May be result of the aerobic bacteria और एनारोबिक बैक्टीरिया, दोनों के रिजल्ट से नॉन पुट्राइड बन सकता है। लेकिन कुछ एनारोबिक बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो पुट्राइड बनाते हैं, प्यूरुलेंट बनाते हैं, पस रिलेटेड abscess बनाते हैं। थोड़ा और डिटेल समझेंगे। एक तरह से ये क्या है, लंग्स के अंदर लोकलाइज्ड कंडीशन है, राइट। जैसे यहाँ पस बना तो इतने एरिया के अंदर पस रहेगा, ओके। यदि स्प्रेड होता है तो इतने एरिया के अंदर पस रहेगा। मीन एक तरह से ये क्या है, लोकलाइज्ड कलेक्शन है, right. Localised collection of the pus है। उसके बाद पस जो बना है वो किसी न किसी इन्फेक्शन के कारण से बना है और इन्फेक्शन के अगेंस्ट में इन्फ्लामेशन आता है, ओके। तो यहाँ पे हम क्या चीजें देख रहे हैं, पहला इन्फेक्शन तो प्रेजेंट है ही, पस फॉर्मेशन है ही, इन्फ्लामेशन प्रेजेंट है, राइट। अब एक चीज और देखते हैं कि यहाँ की जो सेल्स हैं वो सेल्स क्या हो जाएंगी, डिस्ट्रक्ट हो जाएंगी। सेल्स क्या हो जाएंगी, डिस्ट्रक्ट हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ की जो सेल्स हैं वो अब पस से ग्रसित हो गई है, इन सेल्स का रप्चर हो गया और सेल डैमेज होके ये टूट गई है और अपना एनाटॉमी और फंक्शन इन्होंने खो दिया है, राइट। अपना स्ट्रक्चर और फंक्शन इन्होंने खो दिया है। तो मैंने क्या क्या लिखा है यहाँ पर, infection, inflammation, infection, pus formation, inflammation and destruction, ठीक है। इस तरह से यदि टिश्यू के अंदर आ जाएगा तो उसको हम कहेंगे lung abscess, okay. Lung abscess में आपको क्या रख, याद रखना है कि lung abscess एक तरह से बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, it is the bacterial infection if it is caused by the, uh, if it is making the pus and collection of the pus in a particular local area, it is called a lung abscess, okay. And this lung abscess may be result of the aer-, aerobic bacteria and non-aerobic type of the bacteria. Uh, the abscess putrid, abscess के दो टाइप रहते हैं, putrid and non-putrid. Putrid is only result of the anaerobic bacteria, uh, while non-putrid is the result of aerobic bacteria and non-aerobic bacteria. इस तरह से आपको इंट्रोडक्शन के अंदर डिफाइन करना है। इसके बाद जो abscess लेस देन, ठीक है, जो abscess less than 4 to 6 weeks, यदि बहुत जल्दी हो जाए, लेस देन 4 टू 6 वीक्स में यदि डेवलप हो जाते हैं तो उनको हम कहेंगे एक्यूट abscess. क्या कहेंगे, एक्यूट abscess. तो मैंने यहाँ पे लिख देता हूँ एक्यूट lung abscess. यदि वो abscess बनने के अंदर 4 से 6 हफ्ते से भी कम समय लेते हैं, ठीक है, 10-15 दिन, 12 दिन, 25 दिन के अंदर यदि ये बन जाता है, क्या बन जाता है, abscess बन जाता है, तो उस तरह के abscess को हम कहेंगे एक्यूट lung abscess. और यदि धीरे-धीरे स्लोली प्रोग्रेस करता है और धीरे-धीरे कुछ महीने लग जाते हैं, साल लग जाते हैं, उस तरह के abscess को हम कहेंगे क्रॉनिक abscess, राइट। तो ये सारी क्या चीजें हैं abscess रिलेटेड हमने देखा। अब एक चीज इंट्रोडक्शन में और आपकी बताई गई है कि primary abscess and secondary abscess. तो सपोज करो ये लंग्स है और लंग्स के अंदर सेल्फ इस, इस लंग्स टिश्यू का खुद के इन्फेक्शन से abscess यदि बनता है तो प्राइमरी abscess कहलाएगा, राइट। लेकिन यदि कुछ एबनॉर्मलिटी ऐसी हो जैसे कि, अ, ब-, कोई, अ, blood infection, blood related infection हो या बोन रिलेटेड इन्फेक्शन हो या ब्रोंकियल इन्फेक्शन हो या प्लूरल इन्फेक्शन हो, और इससे यदि अंदर की तरफ यदि abscess बन जाता है तो उसको हम कहेंगे सेकेंडरी लंग्स abscess. ओके, तो प्रीवियसली यदि प्राइमरी lung abscess का मतलब ये है कि previously normal lungs and may follow the aspiration. यदि लंग्स के अंदर एस्पिरेशन से कोई अमाउंट में इन्फेक्टेड मटेरियल आ जाता है और उससे यदि इन्फेक्शन होता है तो वो प्राइमरी lung abscess कहलाएगा। लेकिन कुछ डिजीज कंडीशंस ऐसी हैं, अ, लंग्स की और कोई अंडरलाइंग एबनॉर्मलिटीज हैं जो abscess क्रिएट करती है तो उसे हम कहेंगे सेकेंडरी lung abscess. तो ये हो गया abscess, acute abscess, chronic abscess के बारे में देखा, प्राइमरी और सेकेंडरी के बारे में देखा और abscess की डेफिनेशन के बारे में देखा, ठीक है। और यही चीज़ें जो मैंने आपको पढ़ा रहा हूँ वही आपके नोट्स के अंदर फर्स्ट इंट्रोडक्शन में लिखा हुआ है। नेक्स्ट हम बात करेंगे aetiology. What are the aetiology? Lung abscess क्यों होते हैं, क्या रीजन है? तो lung abscess वैसे तो हमें पता है, ओह सॉरी, ये लाइट पावर कट होने की वजह से हमें नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट करना पड़ेगा। यस, I think आप देख सकते हो, ठीक है, ओके राइट, स्टार्ट करेंगे। आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, एक सेकेंड। I think आपको प्रॉब्लम नहीं हो रही है, लाइट थोड़ी सी डाउन आ गई है इसमें, ठीक है, लेकिन दिख रहा है। ओके, एटियोलॉजिकल क्या क्या फैक्टर्स है, lung abscess क्यों बन रहा है? तो सर हमने कहा कि lung abscess is the accumulation of the pus. Lung abscess is the accumulation of the pus and pus is only accumulated by the accumulated by the bacterial infection. Pus क्यों होता है? बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से पस फॉर्मेशन होता है। और पस फॉर्मेशन के अंदर क्या होता है कि टिश्यू डिस्ट्रक्शन होता है। क्या होता है? टिश्यू डिस्ट्रक्शन होता है। और टिश्यू डिस्ट्रक्शन होने के कारण से एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी लॉस हो जाती है। इसकी कार्य, अ, संरचना भी डिस्टर्ब हो जाएगी और कार्य करने की क्षमता भी डिस्टर्ब हो जाएगी। और लंग टिश्यू जब काम वगैरह नहीं करेंगे तो O2 की क्या हो जाएगी? कमी हो जाएगी। और O2 की जो कमी हो जाएगी उसी को अपन क्या कहते हैं? डिफिकल्टी इन ऑफ ब्रीदिंग कहते हैं, डिफिकल्टी ऑफ ब्रीदिंग कहते हैं, राइट। तो, अ, दूसरा इसके अंदर क्या होता है कि क्योंकि ये पस फॉर्मेशन है तो ये डायरेक्टली क्या कॉज करेगा? पेन कॉज करेगा। और पस का जो पेन रहता है वो कैसा रहता है? पल्सेटाइल पेन रहता है। कैसा रहता है? पल्सेटाइल पेन का मतलब यह है कि झपकी वाला पेन, ठीक है, झप झप झपकी वाला पेन। लेकिन स्पेशली लंग्स के अंदर जो ऐसा पेन पल्सेटाइल आपको फील होने को नहीं मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि लंग्स एक डीप ऑर्गन है। यदि यही पस फॉर्मेशन किसी पेरिफेरल एरिया में रहे, फिंगर में रहे, टो में रहे, ठीक है, फेस पर रहे और पस फॉर्मेशन हो जाए, बटक्स पर रहे, तो वो पेन पल्सेटाइल हो सकता है। यहाँ पर चेस्ट टाइटनेस जैसा पल पेन आपको फील होगा। ये सारी चीज़ें हम क्लिनिकल फीचर्स में पढ़ेंगे। ओके, यहाँ पे इटियोलॉजी के लिए पहला रीजन तो ये हो गया कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से Lung abscess हो सकता है। ओके, इसके बाद हम इटियोलॉजी, इटियोलॉजी फैक्टर्स जो है उनको देखेंगे। तो दूसरे क्या हो सकते हैं, जैसे कि कुछ यहाँ पे मैं ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के लिख रहा हूँ, एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, ठीक है। पॉजिटिव एंड सॉरी, इस तरफ मैं नेगेटिव लिख देता हूँ, इस तरफ पॉजिटिव, राइट। अब जो बैक्टीरियल ऑर्गेनिज्म है नेगेटिव के अंदर, जैसे बैक्टीरियोइड्स स्पेशीज, बैक्टीरियोइड्स स्पेशीज, ठीक है, ये एक तरह से नेगेटिव टाइप का बैक्टीरिया। इसके बाद Fusobacterium species, fuso, fusobacterium species, bacteroid species, Fusobacterium species, Proteus species, Proteus, Proteus नाम की जो जाती है वो भी नेगेटिव बैक्टीरिया में आएगी। एरोबैक्टर स्पेशीज, ठीक है, एरोबैक्टर स्पेशीज ये जाती है, ये नेगेटिव में आएगी। इस्चीरिया ई कोलाई, ठीक है, ई कोलाई जो है, इस्चीरिया ई कोलाई, ये भी क्या है, नेगेटिव के अंदर आएगा। इसके बाद pepto streptococcus species, pepto, pepto streptococcus, streptococcus species, ये स्पेशीज, ये जो कैटेगरी है ये पॉजिटिव के अंदर काउंट होगी। Micro aerophilic streptococcus, micro aerophilic streptococcus, ठीक है। तो ये इस तरह की जो कैटेगरी है वो किसमें आएगी, क्लोस्ट्रीडियम स्पीशीज, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई वगैरह, क्लोस्ट्रीडियम, ये पॉजिटिव में आएगा। स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, कोकस, राइट। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाएंगी। वैसे बोल रहा हूँ तो आप भी अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। Actinomycin species, actino, okay, actino, actinomyces, species, Actinomyces species. तो इस तरह से जो है ये सब क्या है, ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव टाइप के बैक्टीरिया हैं कि जो कि पस फॉर्मेशन कर सकते हैं। ये इटियोलॉजिकल पॉजिटिव एजेंट है। तो आपको कुछ नहीं करना है, पांच पांच एग्जाम्पल दोनों के याद रखने हैं और लिख लेना है। आगे बढ़ेंगे क्लिनिकल फीचर्स, राइट। और क्लिनिकल फीचर्स के अंदर थोड़ा रिस्क फैक्टर की बात करें, क्या क्या रीजन से Lung abscess हो सकता है। तो रिस्क फैक्टर में है जैसे कि एस्पिरेशन, ठीक है, एस्पिरेशन के अंदर न्यूमोनिया भी होता है और एस्पिरेशन के अंदर प्राइमरी Lung abscess भी होता है, राइट, जो कि हमने अभी इंट्रोडक्शन में देखा था। नेक्स्ट है न्यूमोनिया, न्यूमोनिया रिलेटेड डिजीज है तो भी Lung abscess प्रोग्रेस कर सकता है, ग्रो कर सकता है, क्योंकि वो भी इन्फेक्शियस कंडीशन है। यदि पस फॉर्मेशन हो गया तो वो Lung abscess में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, इसके बाद चॉकिंग, चॉकिंग हो जाना, चॉकिंग मतलब कि रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर कोई ब्लॉकेज आ जाना, ओके, और उस कारण से भी पस, क्योंकि वो इन्फेक्शन क्रिएट करेगा और Lung abscess हो जाएगा। नेक्स्ट है पेनेट्रेटिंग पल्मोनरी ट्रॉमा, ठीक है, पेनेट्रेटिंग पल्मोनरी ट्रॉमा मतलब कि चेस्ट इंजुरी, और ऐसी चेस्ट इंजुरी, ये चेस्ट है और इस पे ऐसी इंजुरी होना कि ये स्किन को पेनेट्रेट करके अंदर तक लंग को भी डैमेज करे, तो, तो ये पेनेट्रेटिंग जो एक्सीडेंटल रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के अंदर ये आपको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट है congenital heart disease, heart disease related, क्योंकि हार्ट यदि प्रॉपर फंक्शन नहीं करेगा तो पल्मोनरी एडिमा के चांस भी हो सकते हैं, और हार्ट और लंग्स एक दूसरे से रिलेटेड है, दोनों एक दूसरे को ब्लड एक्सचेंज करते हैं, ठीक है, किसी एक के अंदर अरेस्ट आता है या फेलियर आता है या ए, और कोई डिफेक्ट आता है तो दूसरे वाइटल ऑर्गन, जैसे हार्ट है तो लंग्स को भी सफ़र करना है, लंग है तो हार्ट को भी सफ़र करना है। ओके, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और हेपेटिक abscess और ट्राइकस्पिड एंडोकार्डाइटिस और क्रोनिक लंग डिजीज़, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो मैंने टिक कर रखा है, जिनको मैंने अ, अ, है ना आपके नोट्स के अंदर टिक कर रखा है, उन्हीं चीज़ों को आपको याद करना है, समझना है और एग्जाम में लिखना है, रिस्क फैक्टर यदि पूछे लिए जाए तो। ओके, आगे बढ़ेंगे पैथोफिजियोलॉजी। ओके, अब पैथोफिजियोलॉजी के अंदर क्या है, आपको बस इतना समझना है कि due to etiological factors, due to etiological factors such as pathogenic microorganism invasion, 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 ठीक है, माइक्रोजेनिक पैथो ऑर्गेनिज्म इन्वेजन होगा in the lungs tissue, Lungs tissue. Okay, इसके बाद क्या होगा? इन्फ्लामेशन होगा, <clears throat> इन्फ्लामेशन होगा and pus formation due to bacterial aerobic and anaerobic respiration. Bacteria के एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन से पस फॉर्मेशन होगा और धीरे धीरे क्या होगा? Tissue destruction, tissue lungs tissue destruction. Lungs के जो टिश्यू हैं वो क्या हो जाएँगे? डिस्ट्रक्शन हो जाएँगे। और लंग्स टिश्यू के डिस्ट्रक्शन से क्या हो जाएगा? Impaired gas exchange, impaired gas exchange, okay, impaired gas exchange, okay. अब मैं इसको रब कर रहा हूं। इम्पेयर्ड गैस एक्सचेंज के बाद <clears throat> आपको क्या लिखना है? इम्पेयर्ड गैस एक्सचेंज के बाद आपको क्या लिखना है? <clears throat> Difficulty of breathing, okay, characterized by characterized by characterized by difficulty of breathing, characterized by difficulty of breathing and <coughs> other respiratory signs and symptoms. ठीक है, ये सब, सब क्या हो गया? पैथोफिजियोलॉजी होगी। आगे बढ़ेंगे, पैथोफिजियोलॉजी के बाद हम देखते हैं <clears throat> clinical features, right? Clinical features क्या क्या क्लिनिकल फीचर्स हो सकते हैं। अब आपको ध्यान रखना है, अभी तक जो क्लिनिकल फीचर्स थे वो सब एक जैसे थे, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे पस फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। और स्पेशली जब पस फॉर्मेशन हुआ है तो <clears throat> इन्फ्लामेशन तो है ही, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, कफ प्रोडक्शन होगा। सबसे पहले क्या होगा, कफ प्रोडक्शन, क्योंकि abscess के इरिटेशन के कारण से कफ प्रोडक्शन होगा और इन्फ्लामेशन के कारण से भी कफ प्रोडक्शन होगा। इसके बाद ब्रीदिंग के अंदर फाउल स्मेलिंग आएगी, फाउल स्मेलिंग। जब पस प्रोडक्शन हो रहा है तो स्मेल कैसा रहेगा, फाउल ऑर्डर आएगा, ठीक है। स्मेल इसकी फाउल रहेगी, फाउल स्मेलिंग स्पुटम, स्पुटम कैसा रहेगा, फाउल स्मेल की, ओके, गंदी बदबू आएगी। इसके बाद pleuritic chest pain, pleuritic राइटिक मतलब प्लूराइटिक चेस्ट पेन, मैं बता दे रहा हूं आपको, प्लूराइटिक चेस्ट पेन मीन्स ये, ये लंग्स हो गए और लंग्स के सराउंडिंग यहाँ पे प्लूरल कैविटी रहती है, ठीक है। और प्लूरल कैविटी के अंदर abscess, यदि abscess फॉर्मेशन यहाँ पे हो तो कंप्रेशन के कारण से ये यहाँ पर भी पहुँच सकता है, ओके, और इसको भी इन्फेक्ट कर सकता है और इस कारण से पेन जो होता है वो प्लूराइटिक चेस्ट पेन कहते हैं, ठीक है। प्लूरा, प्लूरा रिलेटेड इसमें रहता है और दूसरा रहता है कि पस रिलेटेड भी रहता है, ठीक है। पल्सेटिंग पेन, झपकी जैसा, पस फॉर्मेशन के समय जैसा पेन होता है वैसा पेन इसके अंदर आता है। इसके बाद है dyspnoea, dyspnoea, okay, difficulty in breathing, okay. इसके बाद रहता है excessive sweating chills, excessive sweating chills. Next है excessive sweating chills. Sweating excessive होगी, क्यों? क्योंकि रेस्पिरेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है और सी ओ टू एक्सपेल्ड आउट नहीं हो रही है, इसलिए स्वेटिंग होगी और ओ टू की कमी के कारण से चिल होगी, कफ कफी होगी, ओके। ये सब क्लिनिकल फीचर्स आपको, और क्योंकि इन्फेक्शन है तो फीवर भी आपको देखने को मिलेगा, ओके, इस तरह से। और हेडेक, मेलेस, क्योंकि ओ टू की कमी है तो हेडेक होगा, हेडेक होगा, मेलेस होगा ओ टू की कमी के कारण से, ओके। और <clears throat> weight loss और ब्लूइश डिस्कलरेशन, वेट लॉस हो जाएगा, ओके। और bluish discolouration means lung proper function नहीं कर रहे तो ऑक्सीजन की कमी से साइनोसिस के सिम्टम आते हैं और डिस्कलरेशन हो जाता है, ब्लूइश ब्लूइश कलर आएगा। तो ये सारी चीज़ें क्या है, क्लिनिकल फीचर्स। आगे बढ़ेंगे डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन। तो डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन के अंदर डायग्नोसिस में हम क्या-क्या जांचें करेंगे, राइट। तो फर्स्ट जांच हम क्या करते हैं इसके अंदर, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि पेशेंट का मेडिकल हिस्ट्री और फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं। मेडिकल हिस्ट्री के अंदर प्रीवियस, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ लेकिन बोल रहा हूँ साथ में, तो आप इसको लिख सकते हो। Previous lungs disorder history, previous lung disorder तो नहीं है, या प्रीवियस, अ, इम्यूनो रिलेटेड मेडिसिन तो नहीं ले रहा है, ठीक है, क्योंकि वो इम्यूनिटी को कम करता है, इन्फेक्शन के चांस को बढ़ाता है, ठीक है। स्टेरॉइड्स वगैरह तो नहीं ले रहा है, ये सारी चीज़ें, सिगरेट स्मोकिंग वगैरह तो नहीं कर रहा है, स्मोकिंग तो नहीं कर रहा है, सिगरेट स्मोकिंग, ठीक है, अ, टोबैको, टोबैको कंजम्पशन तो नहीं कर रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें फिजिक, अ, मेडिकल हिस्ट्री के अंदर ली जाती है। फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर ब्रीदिंग पैटर्न चेक किया जाता है, ब्रीदिंग पैटर्न, ब्लड प्रेशर नहीं, ब्रीदिंग पैटर्न चेक किया जाता है, और इसके अंदर कफिंग वगैरह, कफिंग पैटर्न देखा जाता है, और लंग फंक्शन टेस्ट वगैरह किया जाता है, प्रॉपरली ये ब्रीदिंग ले रहा है या नहीं ले रहा है, स्पायरोमेट्री से एक्सरसाइज वगैरह कराई जाती है, ये सब चीज़ें। इमेजिंग स्टडीज़ करी जाती है, फिर इमेजिंग, इमेजिंग, और इमेजिंग के अंदर एक्सरे आ गया आपका, ठीक है। और दूसरा सीटी स्कैन, यदि पस फॉर्मेशन है तो सीटी स्कैन के अंदर अच्छे से दिखेगा। एमआरआई भी कर सकते हैं डिटेल आइडेंटिफिकेशन के लिए। और दूसरा स्कोपी के अंदर हम देखें तो ब्रोंकोस्कोपी, राइट, ब्रोंकोस्कोपी, ब्रोंकोस्कोपी ये किया जाता है इंटरनल पस या abscess फॉर्मेशन को चेक करने के लिए। और ब्लड टेस्ट की बात करें, राइट, ब्लड टेस्ट की बात करें तो ये मैं लिख लास्ट में रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ें तो हॉस्पिटल में पहले ही होती है। ब्लड टेस्ट के अंदर total leucocyte count TLC check किया जाएगा या सीबीसी चेक किया जाएगा, राइट, या ईएसआर चेक किया जाएगा। कोई भी डिजीज कंडीशन है तो ईएसआर बढ़ जाता है, इन्फेक्शन है तो टीएलसी भी बढ़ जाता है। और कंप्लीट ब्लड सेल काउंट के अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट तीनों की काउंटिंग इसके अंदर देखी जी देखी जाती है, इसलिए इसे कंप्लीट ब्लड काउंट कहते हैं। इसके बाद ये सारे इन्वेस्टिगेशन इनफ है। और यदि पेशेंट को स्पुटम है, है ना, तो स्पुटम का भी जांच किया जाता है, क्योंकि स्पुटम फाउल स्मेल है, इसके अंदर पस फॉर्मेशन हो गया, स्पुटम के साथ पस आ रहे हैं, इसलिए स्पुटम फाउल स्मेलिंग हो रही है, तो उसके अंदर पस के अंदर बैक्टीरिया भी होने चाहिए, तो स्पुटम के अंदर बैक्टीरियल चेकअप किया जाता है, ठीक है। इम्यूनोग्लोबुलिन्स भी देखे जा सकते हैं या फिर कल्चरल सेंसिटिविटी टेस्ट भी किया जा सकता है। ओके, तो ये आपको दिख नहीं रहा है, ये अब दिख गया, ठीक है। बैक्टीरियल, इम्यूनोग्लोबुलिन और कल्चरल सेंसिटिविटी टेस्ट इसके अंदर किया जा सकता है। नेक्स्ट हेडिंग अपने रहेगी मेडिकल मैनेजमेंट, राइट। और मेडिकल मैनेजमेंट के अंदर सबसे फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है एंटीबायोटिक्स। और एंटीबायोटिक्स कौन से, क्योंकि यहाँ पे इन्फेक्शन मोस्ट कॉमन सबसे बड़ा विलन है, सबसे बड़ा रीज़न है, और इसीलिए एंटीबायोटिक्स हम जो देते हैं यहाँ पे उस पर हमको फोकस करना है। स्पेशली जो लंग्स के अंदर इन्फेक्शन होते हैं तो हम ये एमोक्सिसिलिन वगैरह देते हैं, राइट। लेकिन जब इन्फेक्शन ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो क्लिंडामाइसिन, पेनिसिलिन जी और पेनिसिलिन वी तक भी हम पहुंचते हैं। तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक इसमें यूज़ किए जाते हैं। नॉर्मल एंटीबायोटिक तो स्पेशल स्टार्टिंग में यूज़ किए जाते हैं, लेकिन सीरियस कंडीशन है तो क्लिंडामाइसिन, क्लिंडामाइसिन और क्लिंडामाइसिन के इंजेक्शंस एडमिनिस्टर किए जा सकते हैं इंट्रावीनसली, या फिर पेनिसिलिन जी, पेनिसिलिन जी या पेनिसिलिन वी। अब जी और वी में क्या डिफरेंस है, तो ये हम स्पेशल पेनिसिलिन की हमको क्लास लेनी पड़ेगी, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स हैं ये, ओके।
इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ये तो एंटीबायोटिक्स की बात हो गई। और दूसरा रहता है कि oxygen therapy, oxygen therapy second management क्या रहेगा हमारा, ऑक्सीजन, क्योंकि रेस्पिरेटरी पेशेंट में क्या होता है, मोस्ट ऑफ ऑलमोस्ट सारे रेस्पिरेटरी पेशेंट के अंदर ऑक्सीजन की कमी होती है। और ऑक्सीजन थेरेपी के कई मेथड रहते हैं, कैन्यूला से दे सकते हैं, मास्क से, सिंपल मास्क और ये non rebreather mask, rebreather mask, non rebreather mask, इसके बाद सेंट्रल लाइन ये अपना ट्रेकिया, ट्रेकियोस्टोमी वगैरह से भी देते हैं, एंडोट्रेकियल ट्यूब से भी देते हैं, ठीक है। और एंड स्टेज पे लास्ट के अंदर हम मैकेनिकल वेंटिलेशन की ज़रूरत भी पड़ सकती है। तो ये भी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसको भी आप देखिएगा, अलग से पढ़िएगा, क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अक्सर इनके क्वेश्चंस बनते हैं। इसके बाद <clears throat> ओ टू थेरेपी हम क्यों देते हैं? नॉर्मली जो ओ टू थेरेपी चलती है वो टू लीटर पर मिनट की रेंज से चलती है, लेकिन हम डॉक्टर्स के ऑर्डर के अकॉर्डिंग इसको बढ़ा सकते हैं। और दूसरा इसको क्यों देते हैं? To prevent hypoxia, to reduce hypoxia, hypoxia को कम करने के लिए देते हैं। टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन कम है तो हाइपोक्सिया, ब्लड के अंदर ऑक्सीजन कम है तो हाइपोक्सेमिया, राइट। आगे बढ़ेंगे, नेबुलाइजेशन वगैरह करेंगे, ठीक है। नेबुलाइजेशन क्योंकि जो to remove, to relieve from, to relieve from mucus, mucus production जो हो रहे हैं, स्पुटम प्रोडक्शन हो रहे हैं, उनको रिमूव करने के लिए हम नेबुलाइजेशन इसके अंदर करते हैं, ओके। और फिजिकल थेरेपीज वगैरह भी हम लेते हैं इसके अंदर, right. Physical therapy, chest physiotherapy, chest physiotherapy, CPT, chest physiotherapy ये हम किया जाता है। और चेस्ट फिजियोथेरेपी के क्लैपिंग वगैरह, percussion, clapping, positioning changes, postural drainage, सारी चीज़ें हमने पिछली ब्रोंकियोक्टेसिस और एटलेक्टेसिस और पल्मोनरी टीबी के अंदर इनको हमने देख लिया है। आपको किसी एक वीडियो के अंदर मिल जाएगा चेस्ट फिजियोथेरेपी का डिटेल, राइट। तो ये सारी चीज़ें क्या है, मेडिकल मैनेजमेंट इसके अंदर दिए जाते हैं। और यदि <clears throat> patient को पेन हो रहा है तो एनाल्जेसिक्स वगैरह दिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो एनाल्जेसिक्स और एनेस्थेटिक्स रहते हैं, एनाल्जेसिक्स और एनेस्थेटिक्स, ये दोनों क्या करते हैं, रेस्पिरेटरी सेंटर जो है, सॉरी रेस्पिरेशन फंक्शन जो है, रेस्पिरेटरी फंक्शन को डिप्रेस करते हैं, राइट। क्योंकि ये क्या करते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे काम करते हैं और मेडुला ऑब्लोंगेटा के अंदर जो रेस्पिरेटरी सेंटर है उसको सप्रेस करते हैं। तो जिन लोगों को एनेस्थीसिया चढ़ा हुआ है, ओटी में जाने वाला होगा या फिर एना मॉर्फिन वगैरह चल रहे हैं, एनाल्जेसिक्स चल रहे हैं, तो उनके अंदर रेस्पिरेटरी अरेस्ट के चांसेस रहते हैं। यदि लंबे समय तक इन मेडिसिन का यूज़ किया जाए तो ये रेस्पिरेटरी अरेस्ट कर सकते हैं, रेस्पिरेशन बिल्कुल स्टॉप हो सकता है। इसलिए इन चीज़ों को देने से पहले पेशेंट की रिक्वायरमेंट और इमरजेंसी देखी जाती है कि देना ज़रूरी है या नहीं है, ओके।
फर्स्ट कोशिश यही रहती है कि एनाल्जेसिक्स वगैरह नहीं दिए जाएं, एक्सरसाइज करवाई जाए, पोजीशन सिटिंग पोजीशन पेशेंट की पोजीशन सिटिंग यदि रहेगी, ठीक है, सिटिंग पोजीशन रहेगी या सेमी फाउलर्स पोजीशन रहेगी, जितनी पोजीशन स्टैंडिंग सिटिंग की तरफ रहेगी उतना O2 इसको अच्छा मिलेगा, ब्रीदिंग अच्छी होगी, और जितना ये लाई डाउन होगा उतना O2 इसका कम हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। रेस्पिरेटरी पेशेंट हमेशा सेमी फाउलर्स, फाउलर्स और सिटिंग पोजीशन और फुल सेमी फुल फाउलर्स इनमें पाए जाते हैं। सुपाइन पोजीशन में या ट्रेंडलबर्ग पोजीशन में या प्रोन पोजीशन में रखने से उनका ब्रीदिंग अफेक्टेड होता है, प्रॉब्लम आती है। ओके, डीप ब्रीदिंग नहीं कर पाते। तो ये सब क्या हो गया, मेडिकल मैनेजमेंट हो गया किसका, Lung abscess का। नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे प्लूरल इफ्यूजन के साथ। Okay, all the best.